नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में ssc chsl में पूछे गए प्रश्नों का एनालिसिस करेंगे और आपको एक निचोड़ दिया जाएगा जिससे 24 मई को स्टार्ट होने वाले chsl Exam को आप आसानी से टारगेट करके आप उसे हासिल कर सकते हैं, यानी आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। प्रश्नों का प्रवृत्ति को आप समझिए और उसे प्रश्न को आसानी से भेज सकते हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में ssc chsl का प्रीवियस ईयर प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे और आपको बिल्कुल एक निचोड़ दिया जाएगा और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हैं study link पीडीएफ, वहां से भी जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो आइए हम लोग सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, देखिए पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य ने दिसंबर 2020 में भूमि अतिक्रमण अधिनियम 2020 लागू किया। और ये जो प्रीवियस ईयर प्रश्न है 2021 में chsl का एग्जाम हुआ था उसका प्रीवियस ईयर प्रश्न है, तो आपको बहुत ज़्यादा इससे फायदा होगा कि किस टाइप का प्रश्न पूछा जाता है। तो पहला प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य ने दिसंबर 2020 में भूमि अतिक्रमण, जिसको बोलते हैं निषेध अधिनियम 2020 लागू किया? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात या पंजाब? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, Gujarat. Next प्रश्न पूछा गया कि मृदा के किस हिस्से में खनिज पदार्थ, पोषक तत्वों और जल के साथ कार्बनिक पदार्थ समाविष्ट होते हैं? तो इसको आप आसानी से समझिएगा आराम से। ये जो आप देख रहे हैं, एक होता है हीरोजन, देखिए यहाँ पे लिखा गया होरोजन, और एक होता है प्रोफाइल। तो होरिजन से मिलकर बनता है प्रोफाइल। जैसे ये आपका क्या है होरिजन, और इससे मिलकर जो बनेंगे उसको क्या बोलेंगे, यानी इस पूरा को क्या बोलेंगे प्रोफाइल, और इसको बोलेंगे होरिजन। इसको क्या बोलेंगे होरिजन, और ये पूरा से मिलकर बनेगा उसको बोलेंगे प्रोफाइल, यानी होरिजन से मिलकर बनता है प्रोफाइल। तो जो सबसे ऊपर वाला होता है इसको बोलते हैं ओ सोइल। इसको ओ सोइल क्यों बोला जाता है? ओ मतलब ऑर्गेनिक। तो आपको मालूम है कि जो सबसे ऊपर होता है मृदा का, उस पर हम लोग जो भी कचरा फेंकना रहता है सबसे ऊपर वाले मृदा फेंकते हैं, और ये बहुत ही पतला होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं ऑर्गेनिक सोइल। उसके बाद होता है ए सोइल, यानी ए होरिजन, उसके बाद बी, उसके बाद सी, और इसको डी या रॉक सोइल बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं रॉक सोइल।
रॉक सॉइल, और ए वाला को बोलते हैं टॉप सॉइल, और बी को बोलते हैं सब सॉइल, और सी को बोलते हैं वेड सॉइल। तो सबसे ऊपर वाला को क्या बोलते हैं? ऑर्गेनिक सॉइल। तो ऑर्गेनिक सॉइल क्यों बोलते हैं? क्योंकि जितना भी कचरा रहता है उसको कहाँ फेंकते हैं? सबसे ऊपर वाले के, या बहुत ही ज़्यादा पतला होता है, इसको बोलते हैं ऑर्गेनिक सॉइल। ए वाले को क्या बोलते हैं? टॉप सॉइल। जितना भी आप खाद्य पदार्थ, छोटा पेड़ पौधा, कीड़े मकोड़े सभी कहाँ पाया जाएगा? ए यानी टॉप सॉइल में, यानी ए होरिजन में, और इसी को क्या बोलते हैं? टॉप सॉइल। जितना भी छोटा पेड़ पौधा या जितना भी आप धान ये सब रोपते हैं उसमें जो खाद डालते हैं कहाँ जाएगा? ए होरिजन यानी टॉप सॉइल में। और जो बी दिख रहे हैं, बी जो बी होरिजन है यानी सब सॉइल, इसमें क्या पाया जाएगा? तो जो बड़े पेड़ पौधे हैं उसका जो जड़ कहाँ तक रहेगा? बी सॉइल में। सी यानी बैड सॉइल, इसमें हो जाएगा छोटा पत्थर ये सब हो जाएगा, कंकड़ ये सब, ये कहाँ पाया जाएगा? सी सॉइल में। और पहली बार जो रॉक देखने के लिए मिलता है पत्थर, वो कहाँ मिलेगा? सी यानी बैड सॉइल यानी सी होरिजन में। और डी यानी रॉक सॉइल, एक यहाँ क्या पाया जाता है? तो यहाँ जितना भी बड़े बड़े जो अपार्टमेंट होता है उसका जो आप देखते हैं जो निकाला जाता है तो उसको रॉक सॉइल पे से निकालना होता है, यानी उसका जो बिल्डिंग तैयार करेगा इंजीनियर उसको जेसीबी से गड्ढा खोदकर कहाँ तक लेके जाएगा? रॉक सॉइल, और यहाँ से उस दीवार को तैयार करना स्टार्ट करेगा। तो बड़े बड़े जो बिल्डिंग देखते हो कहाँ से स्टार्ट होता है, मतलब उसका दीवार कहाँ तक रहता है? रॉक सॉइल यानी डी होरिजन तक। तो यहाँ जो प्रश्न पूछा है कि मृदा के किस हिस्से में खनिज पदार्थ, पोषक तत्व और जल के साथ कार्बनिक पदार्थ समाविष्ट होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए, इसमें क्या पाया जाता है? कीड़े मकोड़े, छोटा पेड़ पौधा, खाद जितना भी आप डालते हैं वो सभी कहाँ जाएगा? ए यानी टॉप सॉइल। ए होरिजन और होरिजन से मिलकर क्या बनेगा? प्रोफाइल। इस पूरा को क्या बोलेंगे? प्रोफाइल। तो option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। और पहली बार पत्थर देखने के लिए कहाँ मिलता है? सी होरिजन में। ये प्रश्न पूछा गया सी होरिजन में। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन द्वारा विश्व रैंकिंग में नंबर एक पर पहुंचने वाली पहली भारतीय पिस्टल शूटर है? Heena Sidhu, option number D. निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला श्री धर्म संस्था मंदिर स्थित है? तो सबरीमाला कहाँ स्थित है? केरल में। और इस सबरीमाला में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ये प्रश्न पूछा जाता है।
तो कौन सा हो जाएगा? एक है मकर विलक्कू, तो ये कहाँ मनाया जाता है? तो सबरीमाला में। और ये कहाँ मनाया जाता है? केरल। और सबरीमाला कहाँ स्थित है? केरल में। मकर विलक्कू त्यौहार। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में आंध्र प्रदेश राज्य के पुनर्गठन के बाद तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना? तो तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य कब बना था? दो जून 2014 को। तो यहाँ पे पूछा गया उनतीसवां राज्य बना था यानी 2014 में, ऑप्शन नंबर सी। कब? दो जून 2014 को। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। झारखंड से भी पूछ सकता है कि झारखंड बिहार से कब अलग हुआ और उड़ीसा कब अलग हुआ, तो दोनों कब अलग हुआ था? 2000 में। उस भारतीय राज्य की पहचान करें जिसे महाकाव्य काल में प्रागज्य या प्राग ज्योतिष के रूप में जाना जाता था, तो नाम क्या है? असम। उस भारतीय राज्य की पहचान करें जिसे महाकाव्य काल में प्राग ज्योतिष के रूप में जाना जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? असम। तो यहाँ पे लिखा है दाब मापने के लिए ऐसा इकाई क्या है, तो दाब बराबर होता है बल बटा क्षेत्रफल, बल बटा क्षेत्रफल। दाब को क्या लिखते हैं? न्यूटन, सॉरी दाब बोल रहे हैं, बल को क्या लिखते हैं? न्यूटन, और क्षेत्र को फल को लिखते हैं मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुना चौड़ाई। तो यहाँ पर हो जाएगा क्षेत्रफल होता है मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर को ही क्या बोलते हैं? पास्कल। तो प्रश्न पूछेगा दाब मापने के लिए ऐसा इकाई क्या है, तो पास्कल, या देगा न्यूटन मीटर स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर डी। छह नंबर तो प्रश्न बता दिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन जनवरी 2021 में पुरुषों के टेस्ट मैच में एम्पायर करने वाली पहली महिला अंपायर बन गई? अंपायरिंग करने वाली पहली महिला कौन बनी? तो क्लेयर पोलोसाक। क्लेयर पोलोसाक नाम क्या है? क्लेयर पोलोसाक, तो नाम याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है कि आप कंप्यूटर के कीबोर्ड पर स्थित उस कुंजी को क्या कहते हैं जिसका उपयोग स्क्रीन पर पॉइंटर, जिसको बोलते हैं कर्सर, को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। यानी जो कर्सर होता है उसको इधर उधर मतलब लेफ्ट राइट ऊपर नीचे करने के लिए करते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं नेविगेशन की। देखिए यहाँ पे जो लिख रहे लिखा है F one, F two, F three, इसको बोलते हैं फंक्शन की। और यहाँ पे जो लिखा है कंट्रोल की, जैसे मैं कंट्रोल जेड ये सब करते हैं ना, इसको क्या बोलते हैं? कंट्रोल की। और इसको भी क्या बोलते हैं? कंट्रोल की। और यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं इसको बोलते हैं अल्फा न्यूमेरिक की। अल्फा न्यूमेरिक कहने का मतलब क्या है? ए बी सी डी ये सब कहाँ लिखा रहता है? इस पे। और इसको जो देख रहे हैं इसको बोलते हैं नेविगेशन की, यानी ऊपर नीचे करने के लिए किसको किया, किसको उपयोग किया जाता है? नेविगेशन की को। और यहाँ पे है न्यूमेरिक की, यानी वन टू थ्री फोर जो भी अंक डालना रहेगा कहाँ से करेंगे? न्यूमेरिक की से। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होना चाहिए? नेविगेशन की, ऑप्शन नंबर बी। निम्न भारतीय नागरिकों में से किसे यूएस से लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड 2020 प्राप्त हुआ? नरेंद्र मोदी। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने जनवरी 2021 में भारत के संविधान के ब्रेल संस्करण का अनावरण किया? ब्रेल एक लिपि होता है जिसका उपयोग कहाँ किया जाता है? जो नहीं देख सकता। ब्रेल एक प्रकार का लिपि होता है, उसका उपयोग कहाँ किया जाता है? जो मतलब देख नहीं सकता वहाँ किया जाता है ब्रेल लिपि का उपयोग। इसमें मतलब कोडवर्ड का तरह होता है, जैसे में ए यहाँ पे लिखा गया सिंगल पॉइंट, बी में क्या लिखा गया इस तरह से, मतलब उसको टच करके आप समझ सकते हैं कि ए लिखा गया है या बी लिखा गया है या सी लिखा गया, उसी को बोलते हैं ब्रेल लिपि। इसका शुरुआत किसने किया था? शुरू लुइस ब्रेल, इसलिए नाम क्या पड़ा? ब्रेल। तो लुइस ब्रेल के द्वारा इसको शुरू किया गया था। और लुइस ब्रेल का जन्म कहाँ हुआ था? फ्रांस में, 4 जनवरी 1809 को। तो यहाँ पे पूछा गया किस राज्य सरकार ने जनवरी 2021 में भारत के संविधान के ब्रेल संस्करण का अनावरण किया है? Maharashtra, option number D. Next है कि निम्नलिखित में से किसे आधुनिक परमाणु सिद्धांत का जनक माना जाता है? तो ये तो आसानी से आप कर सकते हैं, John Dalton, option number A.
नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि चूना पत्थर और डोलोमाइट जैसी घुलनशील चट्टानों के अपक्षय के कारण मैदानों का निर्माण होता है। तो यहाँ अपक्षय का मतलब क्या होता है? अपक्षय का मतलब होता है टूटना यानी नाश, और एक होता है अपरदन। अपक्षय और अपरदन में थोड़ा सा का डिफरेंट है। अपक्षय का मतलब होता है टूटना, अपक्षय का मतलब होता है टूटना, और अपरदन कहने का मतलब होता है, जैसे में आप गांव में सुने होंगे कि मिट्टी झड़ रहा, इसका कहने का मतलब क्या रहा? अपरदन। उसी को तो बोला जाता है अपरदन। मिट्टी का झड़ना क्या कहलाता है? अपरदन। तो अपरदन का मतलब क्या होता है? किसी चीज को परत दर परत क्या झड़ना, उसको बोलते हैं अपरदन। और अपक्षय का मतलब क्या होता है? टूटता है उसमें से। तो अपरदन में क्या होगा कि मिट्टी एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरित होगा, क्योंकि धूल के रूप में क्या हो जाएगा, हवा के द्वारा या पानी के द्वारा स्थानांतरित होगा, लेकिन अपक्षय में जो टूटेगा वह स्थानांतरित नहीं होता। जो पदार्थें होती है, भू पदार्थ वो क्या होता है? स्थानांतरित नहीं होता है। और इससे जो मैदान बनता है उसको बोलते हैं कार्स्ट। क्या बोलते हैं? कार्स्ट। देखिए यही आपका अपक्षय के द्वारा बना गया मैदान, इसको क्या बोलते हैं? कार्स्ट। तो ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि जनवरी 2021 में निम्नलिखित में से किसे आंध्र प्रदेश के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? Anurup Kumar Goswami, option number A. Vitamin B बारह आमतौर पर डॉट में मौजूद नहीं होता है, यानी किसमें मौजूद नहीं होता है विटामिन बी बारह? दुग्ध उत्पादों, मत्स्य उत्पादों, कुक्कुट उत्पादों या वनस्पति आधारित खाद्य पदार्थों। तो किसमें नहीं उपस्थित होता है? वनस्पति आधारित खाद्य पदार्थों, बाकी तीनों में उपस्थित होता है। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है कि is the process of turning on a computer and powering up the system, यानी कंप्यूटर को बंद करना और पावर को चालू करना क्या कहलाता है? मतलब जो प्रक्रिया जो होता है उतना टाइम उसको हम लोग क्या बोलते हैं? जैसे हम आप बंद करते हैं तो कुछ टाइम लगता होगा, चालू करते हैं तो भी कुछ टाइम लगता है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसी को बोलते हैं बूटिंग। कुछ नहीं है, सिंपल प्रश्न पूछा गया तो ऑप्शन नंबर सी, उसको क्या बोलते हैं? Booting is the process of turning on a computer and powering up the system, तो उसको क्या बोलते हैं? Booting, option number C.
नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? हरिहर और बुक्का के द्वारा कब किया गया था? 1336 में, यानी ऑप्शन नंबर बी। किसके द्वारा किया गया था? हरिहर और बुक्का के द्वारा। ये भी प्रश्न सीधा पूछा जाएगा। निम्न में से कौन भारत का पहला लोकपाल बना? तो पिनाकी चंद्र घोष या पीसी घोष दे भी सकता, Pinaki Chandra Ghosh, option number B. जब भारतीय रुपये का अवमूल्यन, अवमूल्यन का मतलब क्या होता है? होता है देखिए अवमूल्यन यानी मूल्य का क्या होना, गिरावट, क्या कहलाता है? अवमूल्यन। तो भारतीय निर्यात पर क्या प्रभाव पड़ता है? निर्यात का मतलब होता है एक्सपोर्ट करना और आयात का मतलब होता है इंपोर्ट करना। तो भारतीय निर्यात पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो क्या होगा? निर्यात सस्ता हो जाएगा। यहाँ अब मूल्यन हो रहा है, यानी मूल्यन में क्या हो रहा है? गिरावट हो रहा है मूल्य में, तो निर्यात पर क्या हो जाएगा? सस्ता हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी। भारतीय स्टेट बैंक का कॉरपोरेट केंद्र निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? एसबीआई का स्थापना कब हुआ? 1806 प्लस 1840 प्लस 1843। 1806 में कोलकाता बैंक का स्थापना किया गया था, 1840 में बम्बई बैंक का स्थापना किया गया था और 1843 में मद्रास बैंक का स्थापना किया गया था। इन तीनों बैंकों को मिलाकर बनाया गया इंपीरियल बैंक 1921 में। क्या बनाया गया? इंपीरियल बैंक। और इंपीरियल बैंक का नाम बदलकर 1955 में एसबीआई कर दिया गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? मुंबई में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था? राजा कमल झा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि महासागरीय द्रोणियों के मामूली ढलान वाले क्षेत्र होते हैं, तो इसको आप समझिए आराम से। देखिए एक होता है ये मान लीजिए कि महासागर है, ये क्या है? महासागर। इसको बोलते हैं तट, इसको क्या बोलते हैं? तट। और इसको बोलते हैं समुद्रीय ढलान या महासागरीय ढाल। इसको क्या बोलेंगे? महासागरीय ढाल। इसको क्या बोलेंगे? महासागरीय ढाल। और इसको बोलेंगे महासागरीय मैदान। और इसको बोलते हैं द्रोणी। और ये जो आप देख रहे हैं इस वाले जो एरिया को बोलेंगे गर्त। तो यानी जो सबसे नीचा होता है, यानी सबसे जो अंदर होता है या जो सबसे गड्ढा में होता है उसको क्या बोलते हैं? गर्त। अरे गर्त का मतलब ही होता है खाई, हिंदी में क्या बोलते हैं? खाई। ये गर्त बोलिए, ये क्या है आपका? गर्त। तो इसको द्रोणी, इसको क्या बोलते हैं? महासागरीय मैदान, इसको महासागरीय ढाल और इसको बोलते हैं तट। तो प्रश्न ने पूछा है कि महासागरीय द्रोणियों के मामूली ढलान वाले क्षेत्र होते हैं तो गंभीर सागरीय मैदान जिसको बोलते हैं डीप सी प्लेन, इसको क्या बोलते हैं? गंभीर। अरे यहाँ जाइएगा तो खतरा ही तो है, तो ऑप्शन नंबर बी। और ये जो आप देख रहे हैं इसको क्या बोलते हैं? ये जो निकला होता है इसी में जो जहाज का जो पेंदी होता है वो टकरा कर क्या होता है? फूट जाता है। ये पानी का बाहर भी नहीं निकला होता है, नहीं तो पानी के पूरी तरह से अंदर होता है, यानी पानी में छुप कर होता है, मतलब थोड़ा सा पानी के जस्ट नीचे होता है। इसको बोलते हैं रीज या कटक। तो option number B right answer हो जाएगा। कब्रताल आर्द्रभूमि को 2020 में रामसर साइट के रूप में नामित किया गया था। यह निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? बिहार। कब्रताल कहने का मतलब क्या पूछ रहा है? कावर झील के बारे में पूछ रहा है। ये कहाँ स्थित है? बिहार में। नेक्स्ट है कि जनवरी 2021 में A I F F full form क्या होता है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने निम्नलिखित में से किसे अपना पहला राज्य महासचिव नियुक्त किया? पहला उप महासचिव पूछा जा रहा है, किसको नियुक्त किया? अभिषेक यादव।
नेक्स्ट है कि असम में काटी बिहू पर्व को किस या खाली स्थान के पेड़ या पौधे के सामने दीप जलाकर मनाया जाता है? तुलसी का पेड़। कौन सा पेड़? तुलसी का पेड़। और हिंदू धर्म के अनुसार तुलसी का पेड़ जो है बहुत ही पवित्र माना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। तो जितना भी प्रश्न था 25 प्रश्न ही पूछा जाता है chsl में, तो 25 प्रश्न कंप्लीट करा दिए। और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हैं study link पीडीएफ, वहां से भी जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत। महत्वपूर्ण अधिनियम, यहाँ क्या लिखा गया? महत्वपूर्ण अधिनियम। तो महत्वपूर्ण अधिनियम में क्या क्या आएगा उसको आप देखिए। पहला जो बनेगा प्रश्न है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, यहाँ पे आप लिख सकते हैं पूरा कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया? 1972। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। उसके बाद आता है टाइगर प्रोजेक्ट, उसके बाद नहीं टाइगर प्रोजेक्ट। टाइगर प्रोजेक्ट कब आता है? 1973 में, 1973। तो आपसे प्रश्न पूछेगा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, टाइगर प्रोजेक्ट 1973, 1 अप्रैल 1973 को। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, सेबी अधिनियम 1992, सेबी अधिनियम 1992, जैव विविधता अधिनियम, जैव विविधता अधिनियम 2002। जैव विविधता अधिनियम कब का था? 2002। तो जैव विविधता अधिनियम 2002। और जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। जल दिवस, पृथ्वी दिवस और जैव विविधता दिवस, ये तीनों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि इसके बारे में आपको बहुत ज़्यादा बताया गया है, तो इसका आंसर आप कहाँ बता, बताइएगा? कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट प्रश्न है आपदा प्रबंधन अधिनियम, आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005, 2005। RTI, right to information, Hindi में यहाँ पे लिख लीजिएगा सूचना का अधिकार, सूचना का अधिकार।
और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना का अधिकार अधिनियम कब का था? 2005, 2005। नेक्स्ट है एलिफेंट एक्ट, एलिफेंट एक्ट उन्नीस सौ बानवे, और उन्नीस सौ बानवे में एक और अधिनियम बताया जो क्या था? सेबी अधिनियम। दोनों कब का? उन्नीस सौ बानवे। एलिफेंट एक्ट, सेबी अधिनियम। अगर आपसे पूछेगा एलिफेंट एक्ट उन्नीस सौ बानवे, सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बानवे। नेक्स्ट है R T E, right to education, शिक्षा का अधिकार। R T E, right to education, शिक्षा का अधिकार। यहाँ पे हिंदी में आप लिखिए शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार। यह अधिनियम कब का था? 2009, 2009। लागू कब से हुआ? 2010 से, लागू 2010 से। अगर अधिनियम पूछेगा शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब का था? 2009, लागू कब से हुआ? 2010 से। और शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार में कब शामिल किया गया? मूल अधिकार में अनुच्छेद 21 के ए में है। छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में शिक्षा को अधिकार को यानी शिक्षा का अधिकार को मूल अधिकार में शामिल किया गया। कब? छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में और अनुच्छेद 21 के ए में। और मूल कर्तव्य में भी इसको शामिल किया गया। कौन सा संशोधन था? तो संशोधन सेम था। यानी शिक्षा का अधिकार से रिलेटेड अगर आपसे प्रश्न पूछता कौन सा संशोधन था? छियासीवां संशोधन कब हुआ? 2002 में। नेक्स्ट है उपभोक्ता संरक्षण। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पूछेगा उन्नीस सौ निन्यानवे, सॉरी दो हजार उन्नीस, उन्नीस सौ निन्यानवे बोल दिया अभी ना, नोट कर लीजिएगा 2019। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, अधिनियम 2019 लागू कब से हुआ? 2020 से। छोटा डेट 22 जुलाई 2020 से लागू हुआ। महामारी रोग अधिनियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्यों? क्योंकि अभी कोरोना वायरस चल रहा है, तो कोरोना वायरस चल रहा है तो इससे रिलेटेड पूछा जाएगा। महामारी, महामारी रोग एक्ट, महामारी रोग अधिनियम कब का? अठारह सौ संतानवे, अठारह सौ संतानवे। तो ये रहा।